एक लड़ी चीज भी सीटी में जाते हैं, वहाँ के आद्मियों के साथ उसका अफेर हो जाता है अब हो एक न्यू सीटी में है, तो क्या हमारी मैन केरेक्टर में का हजबन उसे बच पाएगा उसके यहाँ आने के बीचे इरादे के आते हैं, यह हम आज के हमारे मुवी, तो कोड़ वूमार्ट की एक रोमेंटिक ड्रामा हॉल्वड मुवी में देखेंगे यह मुवी एक एसे ट्विस्ट के साथ आते हैं, जुसे आप इमेजीन भी नहीं कर सकते हैं अगर आपको रोड़ाच रखता है, तो पीसे लाइक और कमेंट सरू कर दीज़ें अपना इस दरीग है, एक्समेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होते हैं, और हम कुछ अमीर औरतों को हुआर्लेण के बारे में बहुत कुछ बुरा-Бुरा बुरा बोलते हों देख सकते हैं एक्सम में टेपल की हर एक हमेर औरत के अश्बैंट के साथ, आर्लेण का फेर था आस आर्लेण को मिलने के लिए कोई आत्म ghee आ रहा था अब इटले पहुची है, वाह के निसमेपर में उसे एक बहुत ही अमीर आदमे के बार पदा चला हूँ, और वो मैरीड था, पर इस बात से आर्लेन को कोई भी फिरत पढ़ने नहीं वाला था, अगली सिंग में उस अमीर आदमे रॉबर्ट और उसके वाइप मेक को देखते ह यह तो उन्हें शॉपिंग करने के लिए थे, पर रॉबर्ट ज़रा बीजी हो जाता है, तो उन्हें पहुचाने वाली लीडी एक शॉप में मेक को लेकर गी, यहाँ पर डार्लिन नाम के आदमे मेक को फरस्ट एंड देखते हैं, और उसे वह बहुत अच्छे लगी थी, वो तुरूंद उसकी पास आख और उसके साथ फ्लेट करने लग गया, कहता है कि मैं मेरी सिस्टर के लिए भी ख्लो लेना चाहता है, तुमारे हाथ भी उसी की तरह है, तो क्या में ख्लो आपको पहना सबता है, मैं इस बात के लिए मान की, थोड़ी दरी मेक के अजबन को लेकर उन लेडी फिर से वापस आती है, उसे उसे कहां कि इसके साथ भी फ्लेट करना स्टार्ट मत करना, एक्चल में डार्लिंग हाथ एक लड़की के साथ फ्लेट करता था, वो मिडरेश था पर अब भी उसके शादी हुए नहीं थे, डार्लिंग का मानना है था, कि अभी अभी उस अच्छे व्यार को ढूंड रहा है, रॉबर्ट और मेग अभी अभी इस सिटी में मूव हो रहे थे, वालेग अलग जगा देख रहे थे, उन्हें एक पैलेस पसन हा, तो रॉबर्ट ने मेग के लिए उपाई कर लिया, यह सब देख करो बहुत ही खुश थे, डा पार्टी में मेग को अकिला देख तारली ने उसके पास आ किया, उसने उसे ट्रीन के लिए बुशा, तो मेग उसे मना कर देख, यह थी कि मेरी फैमिले में कोई भी ड्रिंग नहीं करता, वो अपने बच्पन के बारे में बताने लगके, तो जब वो बहुत ही छोटी थी, तो इसके मदर की टेथ हो कई थी, बाद में उसके फादर भी गुजर गए, तो फादर की सिस्टर ने उसे चोटे से बढ़ा किया था, अपने मदर की बहुत ही पुराने फोटो में के पास है, इससे में भी आप कुछ बे सही से देख नहीं बात है, डारले ने मदर की फोट मतलब नहीं है, में का बड़ियो पास आ रहा था, तो उसके लिए किफ लेने के लिए रॉबर्ट इक चुलरी शॉप में आता है, वहाँ बड़ अर्लिन भी थी, और रॉबर्ट से गे थे, तो वाइफ के लिए कवड़ भी चुलरी बार मत करना है, उसला कि जाए तुम्हा में रॉबर्ट से गा कि में सेल नहीं करना चाहता है, पर रॉबर्ट को इतना चलाया था, तो बहुत जादा पैसे देखर उसे पाई कर लेता है, गर जाते हो रॉबर्ट में अर्लिन को अपनी काड़ी में लिफ्ट दे थी, इस सारी चीज़ों उनके फ्रिंड्स नेक रहे और उसे पुछती है कि कैसे देख रहा है, में ने कहा कि यह ड्रेज जरा छोटी है, अर्लिन ने कहा कि आदमें उकमे यह साभी पसना आता है, में ने कहा कि मैं मेरे हस्बंड को जान तो, उससे इस साभ पसन नहीं आता, में लेक से नम देख ते कि रॉबर्ट की फ्रेंड उस पर नजर अखने लागे थे, आजकल वो सबसे छुपते छुपा थे, आर्लिन की घर पर जाने लागे आता, उसके पिटवी जो बहुत ही पूरी पूरी चीज़े बोला करते थे, एक दिन में और रोबर्ट को ले जाने के लिए डार्लिन को चाहते है, अचाना से रोबर और डार्लिन ने रोबर्ट के चेक देखे और उसमें आर्लिन के नाम पर उसने कुछ पैसे किये हुए थे, इन चेक्स के वज़े से उनका अफेक कन्फरम हो जाता है, इस सिटी के और एक अमीर आगमी जिसका नाम था टपी, उसके साथ भी आर्लिन का मिलना जनना होने लग किया था, एक दिन उनके फ्रेंज इसकस करते हुए गए थे कि शायद आर्लिन और रोबर्ट इन दोनों में चपकर चल गया, यह बात उसे बता गएते हैं, अपने गाहा कि रोबर्ट सिर्प उसके इंवेस्टमेंट रहे गया, उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है, ल में लेट हो गया, तो शायद उसे शर्च चला जाएगा, वार्लिन को कुछ पैसे दे कर जाता है, अपने अफिस में आया है, मेग ने कहा कि तुम अपने आफिस में नहीं थे, रोबर्ट कहता है, मेरे जाने के बाद तुम आई होगी, इस तरीक से उसका चुट पगड़ने मेग को पुरा लगता है, मेग से में सब लोग ऑपरा लेखने के लिए गए हुए थे, अर्लिन और टपिक को एक साथ बात करना देख, उसके बारे में वो गॉसिप करने लगता है, वो किस तरीकी के और अदेज से वो बात कर रहे थे, तो इसमें मेग भी बहुत ही इंट्र अर्लिन के बारे में पता था कि उसका पास्ट उतना अच्छा नहीं है, और उचेसी है, वैसे उसे एकसर्प करने के लिए रेडी था, टेभी के भी दो थीन एकस्वार गरे चुकी थे, आर्लिन गिर उसे अपने गर पर लेकर ले, गराने पर मेग रॉबर्ट से गे ठीक त अर्लिन टपी को अपने घर पर लेकर आई थी, मुझे लगता है कि यह दोना एक तुसरे को समझ बात है, टपी ने कहा, शायद मुझे तुमसे शादी करने चाहिए, आर्लिन गहती कि मेरी कोई भी शादी ठीकी नहीं है, श्रोली श्रोली पैर कम होता जाता है, और अब इसी बज़स तुमें यह सब लगता है, आर्लिन गहती कि सब गल्दे शायद मेरी ही थी, टपी उसके पास आगया और उसे किस करने वाला था, आर्लिन गहती कि मुझे सिगरेट की स्मूग अच्छी ने लगते, टपी वही कि वही हमेशा के लिए सिगरेट बिना छोड़ द तुमें लगेगा कि हम दोनों के भीच में कुछ नावच्टों चाल जागा है, डार्लिन के लिए कि मुझे सब चीजों से फ़कर नहीं बढ़ता है, अगर तुमें कवे भी किसे भी सहरे की ज़रुएत पड़े तो हमेशा में तुमें सपोर्ट करोंगा, पार्टी में किया कि रोबर्ट और आर्लिन के बीच में अफिर चल रहा है, इस बात से बहुत ही जादा अफसेट हो जाती है, अपने एक फ्रेंड को बात अजाती है, तो फ्रेंड में कहा कि आर्लिन उसी टाइप कि है, हर यादमी को फसा देती है, मैं एक कोच्छा फिल पे लाने के लि क्योंकि रोबर्ट और आर्लिन के रिलीशन्शिक को रोग इस तरीके से ज़ज पह रहे हैं, वो डार्लिन से पाथ करता है, क्याता है, तुम्हें जितने पैसे चाहिए, इतने पैसे देने के लिए में रेडियों है, तो तुम्हें अप्री के अभी क्यों चोड़ कर जाना वो खुश है, और उसे इस सब की जरुआत नहीं है, इसे एक बात को लेकर आर्लिन रॉबर्ट को ब्लैकमेल कर रही थे, इसी वज़े से रॉबर्ट ने उसे बहुत सारे पैसे दिये थे, एक्चल में उन दोनों के बीच में खुच भी आफिर चल ले रहा, एगात में जिस और रॉबर्ट की बीच में आफिर है, उसे में जिस तरीकी की ट्रेस आर्लिन की थी, उसी टाइप की ट्रेस उसने पाल कर ली थी, और उसे सब की सामने आ जाती है, रॉबर्ट उसे लेकर जा रहा था और उसे कहते है, मुझे तुमारे और आर्लिन के बारे में पता चल गय अज तुम मुझे कुछभी बोलें के शुरू अस्म हमगों करना। ऑठ्डी में बाद करते करतें डंबी ने लोगों से एक है कि मेंग और आरलेन सेम भी लगती है। इसे कोई भी स्यादा से डियर लेता ले। पार्ड़ी में मेंग और आरलेन की ट्री सेम डारलेन को लगता है कि वो मेंग है और आरलेन के पास बोल्ज है तुम बहुत ज़्यादा ब्यूटिफुल लग रही है आरलेन को दीखका सप्राइश दो था और उसे गहता है तपी के पास उतने ज़्यादा पैसे नहीं है रॉबर्ट उसे ज़्यादा अमीर है तुम्हें उसकी साथ अफिर कंटीनू करना चाहिए में एक रॉबर्ट को छोड़ने से डरती है तो अगर हो तुमसे शादी कर लेता है तो सब कुछ ठीक हो जाएगा परड़ी में डभी के फ्रेंड्स उसे समझा रहे थे कि आर्लेन के साथ उसके रिलेशनशेप उसे कंटीनू नहीं करने जाएगा डभी ने कहा कि अब में ओल्ड हो चुका उसे फिर से कोई भी मिलने नहीं आएगा और आर्लेन बहुत ही ब्यूटिफुल है परेंड्स ने कहा कि वो सिर्फ तुम्हारे पैसो के लिए तुम्हारे साथ है डभी ने कहा कि अगर वो ब्यूटिफुल ने होती तो में भी उसे कोई भी भाव नी रहता है उसे रिलेशनशिप एक बिजनेस की तरह लगती है पर फिर भी आर्लेन से वो बहुत तार करता था में एक डिस्टर वोकर बहुत ही ज़ादा ठ्रिंग करता है रोबर्ट ने उसे रोपने की कुशिश की और उसे कोई भी बात तो नहीं मानता मेख को सेद तक डार्लेन उसके पास बोढ़ जाता है उसने कहा कि आर्लेन बहुत बोड़ी है तो मुहादी जाथा प्रुटी फॉल मुआ उसके पास आकार उसे किस कर लेता है एक डिस्टर वोकर मेख बाहर आपे डार्लेन ने कहा कि रॉबर्ट ने तुम पर चीट किया अब तुम उसे छोड़ देना चाहिए तुम से बहुत इतार करता हूँ मैरिज लिपने हम दुन्यों के किसी भी कौने में जा सकता है रॉबर्ट में को डूढ़े दूढ़े बाहर आ गया था तो छुप जाती है मोखी का फायता उठाकर टपी पार्टी में आर्लेन के पास आया उसे मैरिज के लिए प्रपोस कर गएता है आर्लेन में उसका मजा के लिए तिरिक सिर्फ परसों के लिए उसके साथ हो शादी कह रहे है तो इसके बाद इसके लिए उमान जाती है रॉबर्ट आर्लेन को पार्टी में देख कर और भी ज़्यादा गुस्ता हो गया था उसे और पैसे देता है और जल्दी से जल्दी निकाफ जाने के लिए कहता है आर्लेन ने काओ कि मैं टारिक ली जाकर में इसे बात कर सकते हूँ उसे समझा सकती हूँ कि मैं और टब टब शादी करने वाले है इन बोनों का बात करना है में ने बाहर से देख लिया तो और भी ज़्यादा वो गुस्ता हो गया अरलीन अभी हाँ से निकल रही थी तो फाइनली मेक से वो बात करने के लिए मेक की रूम का दरवाजा खुला थी उसने रॉबर्ट के लिए एक चिट्टी छोड़ी थी वो दो बहुत ही ज़ादा बोड़ी है वो दिगने में में इतनी अच्छी नहीं है रॉबर्ट के जाने के बाद अरलीन टबी के पास आई और उसे गेटी कि रॉबर्ट को आज राप घर के बाहरी रखो टबी ने पूजा कि ऐसा क्यों अरलीन गेटी कि अगर तुम उसे शादी करना चाहते हो तो बहुत सारे सवाल तुम्हें नहीं बूछने पड़ेंगे बहुत बार तुम मेरे क्वेश्चन के मुझे ही आंसर पताने होते है तबी भी ये बात मान जाता है एक्चन में एक डार्लिंग के बोट पर आ गेए थे उसे की साथ हो फाग जाने वाली थे उसे संजाने के लिए बोट पर अरली ना जाती है वो गहती कि तुभे अपने हजबन के पास आपर जाना चाहिए हम दोरों के बीच में कुछ भी आफेर नहीं चाल रहा है मुझके एक रिलेट्यू और उसे वज़े से मुझे पैसे दे रहा था तुम्हारा अजबन तुमसे बहुत ही प्यार करता है मैं इक उस पर जादा भिलू नहीं करता है तो अरलेने का कि अगर तुम इस तरीके से चली जाओगी तुम्हारी लाइफ बहुत ही बत्तर बन जाएगी लोग हमीं साथ तुम्हारे बारे में बाते करते रहेंगी तुम अभी रिग्रेटनी करोगी पर 20-30 साल में तुम्हारी बहुत ही बुरा लगी इस तरीके से तुम्हें नहीं जाना चाहिए मैं इस बात को समझ आई थी तभी रॉबर्ट और डार्लेन को लेकर वहाँ पर बोज़ गया यह सब मिलकर अर्लेन के बारे में बात करने लगके वो फिर से टभी को समझाने की कुशिश कर रहे थे टभी कहता है कि मैं उसे बहुत ही प्यार करता हूँ और मैं अपना माइंड चीज नहीं करने वाला यहां वरगार में तो रॉबर्ट में में को जो हैंड फैन दिया थे ही मिल जाता है कि मैं इस बात के बहुत है अज लास टाइम अर्लिन को बता चला है कि टभी ने अर्लीन से परिक अप कर लिया है। उसी इस बात के ने बहुत ही बुरा लगता है। आज लास्ट टाइम अर्लीन मेग से मिलने के लिए आई गुई थे। रॉबर्ट ने अर्लीन से बाग की। का कि अगर तुम सचोश में मेग से प्यार करते हैं, तो इस तरीकी से उसे चोड़कर नहीं जाते है। अर्लीन ने का कि जिस तरीकी का मेरा मैरेज था, उसमें मेरे पास कोई भी ऑप्शन नहीं था। उसे आज से जाने के लिए गहता है। अर्लीन ने का कि मेरे वज़े से तुम्हारा मैरेज थोट गया। मैं रॉबर्ट को सब कुछ सच सच बता दो नहीं। अर्लीन गहती कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करना। तुम तोना एक दूसरे से बैर करते हो, यही तुमारे लिएक सच है। उसे प्रॉमिस करने के लिए कहती है। मेग ने कहा कि मैं मेरे मदर की प्रॉमिस लेती है। मेरी मदर मेरे गाटीन एंजर है। वो हमेज़ा मेरा खैल रखती है। यह बात सुनने के बाद अर्लीन यहां से जाने लगती है। रॉबर्ट ने कहा कि तुमने उसे कुछ बताया क्यों नहीं। अर्ली ने कहा कि मेग अपनी मदर को घवान समान मान दिया। उसकी इस फेद को मैं डिश्ट्रा नहीं करना चाहती है। जादे-जादे रॉबर्ट ने जो भी पैसे अर्लीन को दिये थे इस सब कुछ रिटन करकर जाती है। मेग और रॉबर्ट की विच में सब कुछ ठीक हो गया था। अर्लीन जब प्लेन में बटी तो तब ही उसका वेट कर रहा था। तब ही कहते है कि मेग ने मुझे सब कुछ बता धिया। अर्लीन अर्लीन चाहि उसे बूचा की उसने क्या कै बताया। तो मेग ने सब को छोट बोला था। उसका मैरीज बजाने के लिए उसनेे हमेसे हल्प कर दी। तपि अर्लिन के साथ बहुत ही खुछ था और अर्लिन को भी पसन आया था अब एक अला कंट्र में जाकर ए फिर से अपनी लाइफ कंट्वी करेंगे इसे के साथ मुवी एंड हो जाती है अगर आपका एक्स्परेशन अचलेगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा वहाँ सारी मुवीज लेकर आख रहता है तो प्लीज से चैल्वाँ को सब्स्क्राइब कर दीजेए और बेल आटोवेशन आइकान दने मत फूलेएगा हम भी से मिलेंगे और एक नेमुए के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे